नमस्कार दोस्तों यूटूब चैनल जियो वरल्ट में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों SPI PO परी 2020 को टार्गेट करते हुए अपने कौन्टिटी अप्टिट्टीट की जो कलास है शुरू की थी उसकी दोस्तों कलास नमबर 41 है टोपिक है दोस्तों अपना डाटा इंटर्प्रेटेशन का डियाई का अपना टोपिक है जिसका पार्ट फाइप है डियाई के दोस्तों इससे पहले अपन चार पार्ट कर चुके है यदि अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे है तो आप पले लिस्ट में जाईए वापर SPI PO परी 2020 के नाम से पले लिस्ट है और वापर पले लिस्ट में जाकर आप ये वीडियो जरूर देखिए ताकि कि आपको आसानी से समझ में आ सके और डियाई के बारे में पता लग सके कि किस परकार के डियाई के क्यूशन आपसे एकज्याम में दोस्तों पूछे जाते है तो दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पलीज वीडियो के नीचे जो रे दोस्तों आज पहली डियाई अपने ली है दोस्तों तीन कमपनियों का उत्पादन इसके अंदर दिखाया गया है और जो उत्पादन है दोस्तों वो हजार टन में हैं उत्पादन कितना है हजार टन में हैं तीन कमपनिय हैं कमपनी ए कमपनी बी और कमपनी सी एक से साथ क्य क्यूशन दोस्तों मैंने रखे हैं दोस्तों मैंने पहले भी कहा था कि आपको एक्जाम में नॉर्मली पांच क्यूशन एक डियाई पर पूछे जाते हैं और कभी कबार दोस्तों चार क्यूशन भी डियाई से आपको एक्जाम में देखने को मिलेंगी साथ क्यूशन कभी मैं से समझना है कि इस डिया के अंदर दिया किया गया है जैसे तीन कंपनियों का उत्पादन यहां पे दिया गया है पहली बात जो उत्पादन है वो हजार टन में है यह आप दिमाग में केलकुलेट रखना कि जो डाटा दिया गया है वो हजार टन में आपको डाटा दिया गया ह साल 2012 साल 2012 साल 2015 2016 2017 इन 6 साल का दोस्तों आपको डाटा दिया गया है और कंपनी कितनी है आपके पास तीन कंपनी है कितने साल है 6 साल है जिसे मैं बताओ आपको चो company A कौन सी है B कौन सी C कौन सी है वे से ये करम से ही है दोस्तो A B C यदि आप चितने डाइग्राम में नीचे देखना चाहिए हिंट में तो company B का ये company C का ये तो दोस्तो याप पर देखना आप ये दी 2012 की अपन बात करें तो company A का उत्पादन कितना है दोस्तो 40,000 ton company B का उत्पादन दोस्तो कितना है ये देखे याफर 45,000 ton और कंपनी C के उतपादन की बात करें तो कंपनी C का उतपादन कितना है दोस्तो 2012 में 35,000 तर तो इस परकार से दोस्तो यह दिख दिया गया जिसे 2017 की बात करें तो 2017 में तीनों ही कंपनियों का जो उतपादन है वो समान है और कितना है यह तीनों ही कंपनियों का उतपादन समा हैं तो दोस्तों क्यूशन में आपसे यह से भी पूचा जा सकता है कि वह कौन सा वर्ष है जिसके अंदर तीनों कमपनियों का उत्पादन एक समान रहा तो अपने यहां पर डाइग्राम को देखकर डायरेक्ट इसको सोल कर सकते हैं कि जो कमपनी तीनों कमपनिय हैं उनका साल 2017 के अंदर जो उत्पादन रहा वो एक समान रहा चलते हैं दोस्तों पहले क्यूशन की तरफ पहला क्यूशन अपना वर्ष 2015 से 2016 में कमपनी सी के उत्पादन में कितने परतिसत की वर्दी हुई कौन सी कमपनी की बात कर रहा है दोस्तों कमपनी सी की यह बात कर रहा है कमपन C का उत्पादन तो दोस्तों बात करें अपन तो दोस्तों कमपनी C की बात कर रहा है साल 2015 के यदि उत्पादन की बात करें तो कमपनी C का उत्पादन साल 2015 में कितना है यह यापे देखे कितना है 50,000 तन का उत्पादन है और साल 2016 के यदि अपन बात करें तो कमपनी C का उत्प गया है वर्स 2015 से 2016 में कमपनी सी के उतपादन में कितने परतिस्त की वर्दी हुई कितने परतिस्त की वर्दी हुई तो पहले 50 था उसके बाद में 60 हो गया तो कितने परतिस्त की वर्दी हुई पहली बात वर्दी कितने की वर्दी हुई दोस्तों या पर 10 की वर्दी हुई 10,000 पटन की वर्दी हुई, तो 10 की वर्दी हुई, कितने पर वर्दी हुई, 50 पर हुई, तो 10 बटे 50 इंटू 100, 10 बटे 50 इंटू 100, 50 से 100 को कैंसल किया, 2, 10 को 2 से गुणा किया, दोस्तो 20%, तो 2015 से 2016 में कमपनी सीख के उतपादन में 20% की वर्दी हुई, जो कि आपर option number A में है, नेक्ष्ट क्यूशन है, क्यूशन number 2, वर्दी 2006 में कमपनी सीख Woah 2, 13 में कमपनी A के उतपादन में कितना अंतरत्ектор, तो पहले दोस्तों दिया गया है, कि वर्द्स 26 में दोस्तों कि बात करें, तो मैंने दुबारा से लिखा है कि साल 2016 में कमपनी सी का उतपादन 60,000 टन है और दूसरा आपको पूछा दिया गया है कि 2013 की बात कर रहा है और कोई सी कमपनी की बात कर रहा है कमपनी एक की बात कर रहा है तो 2013 में कमपनी एक का उतपादन कितना है 35,000 टन है पूछा क्या गया इन दोनों में antar किया? antar पुचा गया तो 60 में से दोस्तो 35 मायनिस करना है तो कितना antar हुआ? 25 का तो 25,000 टन इस Q'ustन का सही जबाब है इन दोनों के 20 का antar कितना है? दोस्तो 25,000 टन इन दोनों के 20 का antar है कौन से option में है? 25,000 तरन यहापर उप्सन नमबर C में है तो उप्सन नमबर C को आपको टिक करना है उप्सन नमबर C जो है वो आपके क्युष्टन का यहापर सही जबाव है चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्युष्टन पर नेक्स्ट क्युष्टन है कम्पनी A, साल 2012 में कम्पनी A का उत्पादन कितना है, साल 2012 में कम्पनी A का उत्पादन है, दोस्तो 40,000, 2013 की बात करें, तो 2013 में कम्पनी A का उत्पादन कितना है, 35,000, और वही दोस्तो साल 2014 की दियेपन बात करें, तो साल 2014 में कम्पनी A का उत्पादन कितना है, 50,000, साल 2015 की बात करें तो साल 2015 में कमपनी एक का उत्पदन है 45,000 2016 की बात करें तो 2016 में कमपनी का उत्पदन है 55,000 2016 में एकजाम है दोस्तो आपको इसे लिखना नहीं है आप डाइरेक्ट इनको पलस कर सकते हो 2017 का उत्पदन है दोस्तो 55,000 तो अब दोस्त अपन से पूछा क्या गया कि ओस्त फाइंड करना है ओस्त फाइंड करने के लिए आपके पास वेली होगी, छाहिए नदेशा वेली को आपको पलस करना है, तो इन छहों को आज देपन पलस करेंगे, तो चाह, तिन साथ, साथ, पांच, बारा, बारा और सोरी दोफ़ोशी चार तिन साथ बारा सोड़ा सोड़ा सतर अचीश हूँखाईट दोफ़ोशी तीनसी नहीं तोस्थोशी टोटल हो रहा है तो दोफ़ोशी टोटल हो गए अपने पास में 280 कंपनी एक ही बात कर रहे हैं पन टोटल हो गए 280 सी भाग कितने का देंगे दोस्तों 6 का भाग देंगे क्योंकि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 साल अपने पास में दोस्ते इसको डिवाइड कर देता हूं तो 140 वो नीचे हो जाएगा 3 तो 140 बटे 3 इसको अपन सोल करेंगे 14, 12, 6, 18, 0.66 जो की उपस नमबर E में है आपके पास तो उपसन नमबर E को आपको यापर टिक करना है उपसन नमबर E जो है वो आपके क्यूसन का यापर सही जवाब है तो इस परकार से दोस्तों आपको क्यूसन को सोल करने की कोशिस करनी है ताकि आपको सबसे पहले आपको दोस्तों यही देखना है कि क्यूशन में पूचा क्या गया है फिर जैसे क्यूशन में पूचा गया है उस हिसाब से आपको जल्दी से सोल करने की कोशिस करने है जैसे मैंने यहाप आपको लिख के बताया वह आपको समझाने के लिए बताया था यह आपको इसको डायरेक्ट क हो गया 125 के बार में दोस्तो या पर पेतालीस है तो 125 तीन 170 हो गया 170 और या पर बाद में दोस्तो 55 अगर या पर भी 55 है तो 170 अर 110 कितना हो गया 280 हो गया 6 का भाग लगाना था तो डारेक्ट दोस्तो आप इसको सोल कर सकते थे आपको उतना जदा लिखने की जूर्ट नहीं है कि दोजयाट 10 में, 12 में कितना था 13 में कितना था 17 में कितना था वह आपको बार बार लिखने की जूर्ट नहीं है आप मैं आपको समझाना α के इस अब से लिख रहा हूं ताकि आपको diagnose समझ में आ सके दोस्तो आपको find करना है तो वर्स 2013 में company B का उतपादन पूछा गया दोस्तो तो वर्स 2013 की बात कर रहा है और कौन से company की बात कर रहा है company B की बात कर रहा है तो 2013 में दोस्तो company B का उतपादन कितना है आप देखे आप 45,000 तन है और वर्स 2016 में company A का उतपादन और फिर बात कर रहा है वर्ष 2016 की और कौन से कंपनी की कंपनी एक की बात कर रहा है 2016 ये रहा कंपनी ए ये रही कितना व्यापार है इस उत्पादन है 55,000 टन का इन दोनों का क्या पुच्छा है अनुपाद पुच्छा है दोस्तों तो 45 अनुपाद 55 आप कर सकते है जाट आना आपको लगाने की जुर्ट नहीं है पांस से यदि कैंसल करता हूँ तो 9 अनुपाथ 11 पांस से यदि कैंसल किया तो अनुपाथ कितना आया 9 अनुपाथ 11 आपके पास में अनुपाथ निकल किया कौन से ओप्सन में है ओप्सन नंबर D में है और Company C के कुल उत्पादन के बीच अंतर क्या है तो दोस्तो यहाँ पे ध्यान से देखना Company B का कुल उत्पादन निकालना है Company C का कुल उत्पादन निकालना है फिर इन दोनों के बीच का अंतरा आपको find करना है दोस्तो यहाँ पे सबसे पहले यदी कमपनी B की यदी मैं बात करूँ तो कमपनी B का उत्पादन यहाँ पे है 2012 में जो उत्पादन है वो 45 है 45,000 तन का है 2013 की बात करूँ तो यहाँ भी दोस्तो 45 है 2014 की यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे 25,000 तन है हैं और 2015 कि मैं बात कुरूं तो यहां पर 65000 तन हैं और 2017 की बात कूझ तो 25000.00 तो इन दोनों का इन पूरे कमपनी भी हैं उसके पोरे सालों आपको इसका उत्षपादे निकाला है तो पलस करते इसको 45, 45, 90, 90 और ये 110, 200, 260 और ये 325 ये टोटल हो गया दोस्तो 325,000 टन का कौन सी कमपनी का उत्पादन आया है ये कमपनी बी का उत्पादन आया है कितना उत्पादन हुआ कमपनी बी का उत्पादन कितना हुआ 325,000 Ton कलीर है यहां मालिख देता हुं Company B का उत्पादन है अपने पास में 325,000 Ton का Company C का भी कुल उत्पादन अफ़न को find करना है तो C का उत्पादन अफ़न find करेंगे तो यहां पर Company C की value है 35,000 Ton यहां पर उत्पादन है क्तूश्टो 45,000 Ton का तो यहाँ पर 45 जाटन हो गया और यहाँ पर उत्पादन कितना है दोस्तो 55 जाटन का और यहाँ पर उत्पादन है दोस्तो 50 जाटन का यहाँ पर उत्पादन है 60 जाटन का और लाश्ट में उत्पादन है दोस्तो 55 जाटन का और ये 30, 290 और 55 दस्ती ये इनका टोटल हो गया दोस्तो 300,000 तन तो दोस्तो जो कमपनी B का कुल उत्पादन था वो आपके पास में आया 325,000 तन और कमपनी C का कुल उत्पादन आया आपके पास में 300,000 तन अब पुछा क्या गया इन बीच का अंतर आपको पुछा गया तो आप इसमें से फाइंड कर लोगे तो कितना आ गया 25,000 तन का आपके पास में याफर डिफरेंस आ गया B और C का तो उपसन नमबर कौन से में उपसन नमबर C को आपको टिक करना है इसलिए आपको उपसन नमबर C या पर जो है वो आपके कुछन का सही जबाद दोस्तो इसी का डिफरेंस कितना है दोस्तों 10 का डिफरेंस है देखना आप मैं कैसे करता हूं B और D का डिफ बी और C का डिफरेंस अपन देखते चल रहे है ठीक है नॉर्मली माइंड में करना है इसको मैं लिख रहा हूं आपको समझाने के लिए कि B क्योंकि लाश्ट में अपन को जूर्ट नहीं है यहाँ पर बराबर है पलस करने की जूर्ट नहीं है यहाँ पर दोस्तों फिर से देखिए कौन ज्यादा है बी ज्यादा है कितना ज्यादा है दस ज्यादा है यहाँ फिर से देखिए कौन ज्यादा है बी ज्यादा हो रहा है बी ज्यादा हो रहा है कितना जादा हो रहा है 25 जादा हो रहा इजी वेमें आप इस क्यूसन को इस फरकार सोल कर सकते हो यह होगी दोस्तों आपके लिए इस क्यूसन की ट्रिक क्योंगि आप दोनों को इदी पलस करते बेठोगे तो 6 value आपको पहले B की पलस करनी हैं उसके बाद में 6 value दोस्तों आपको C की plus करनी है फिर minus करना तो आपको time लगेगा और plus करने में आप गलती भी कर सकते हो normally आपको सीधा simple देखना है कि यहापर बराबर है तो कोई difference नहीं आए नहींगा यहापर बराबर है दोस्तों बिना pen paper उठाए बिना pen और paper के without pen और paper आप इसको solve कर सकते थे और easy way में आप 5 second या 10 second में इसको आसानी के साथ solve कर सकते हो और वे से देखा जाए तो केल्किलेटिव क्यूस्टन है इसके बाद में दोस्तो इसके बाद में आपके पास में question number 6 question number 6 दोस्तों क्या बोलता आपको इवर्स 2015 में company A और company C के उत्पादन के बीच का अंतर सिरफ 2015 की बात कर रहा है तो यह रह 15 company A यह रही company C यह रही 2015 की बात कर रहा है और company A और C की बात कर रहा है company A का उत्पादन कितना है दोस्तो या फर 45 हो और company C का उत्पादन कितना है दोस्तो 50 है कि अब दोस्तो अपने या पर और option देखेंगे 45 और 50 तो ये 45 50 हाँ 2015 में A اور C का उत्पादन तो 45 यह हो गया अपने पास में 45 और यह हो गया दोस्तो 50 दोनों का आपको अनुपाद फाइंड करना है दोनों का अनुपाद फाइंड करेंगे 5 से केंसल किया 9 इसको 5 से केंसल किया दोस्तो 10 तो यह हो गया पीडियेब में मैं यहाँ पर सही कर दूँगा ओपसन नमबर D है दोस्तो 9710 9710 जो है इसका सही जबाब है चलते है दोस्तो नेक्स्ट कुशन पर नेक्स्ट कुशन है कुशन नमबर 7 इसी डियाई पर मैंने 7 कुशन रखे है और उसका अंतिम कुशन है वर्स 2012 में कमपनी A, कमपनी B और कमपनी C का उस्त उत्पादन कौन से साल की बात कर रहा है, 2012 की बात कर रहा है तो कमपनी A का उत्पादन कितना है दोस्तो 2012 में 40,000 तन, कमपनी B का उत्पादन कितना है 2012 में 45,000 तन, कमपनी C का उत्पादन कितना है दोस्तो 35,000 तो टोटल उत्पादन हो गया दोस्तो 120,000 तन और आपको ओस्त फाइंड करना है तो 120 में कितने का भाग दूँगा 3 का भाग दूँगा क्योंकि या पर 3 वेल्यू अपने पास में तो 120 को 3 से डिवाइड किया तो वेल्यू कितने आगे आपके पास में 40,000 तन आपके कुशन का या पर सही जवाब है एसे क्युशन को भी दोस्तो याप थोड़ा सा यापको माइंड में उनक्स मिलाने कोशिस करूँ तो मेरे को कम करना पढ़ेगा इसको जितना कम करना पड़ेगा उसको इतना भी बढ़ाना पड़ेगा तो यह तीनों लेवल में आ जाएंगे लेवल कितने पर आएगा 40 पर आएगा तो डायरेक्ट 40 को भी मैं आप टिक कर सकता था तो इस परकार से दोस्तो आपको कुछन को सोल करने की कोशिस करनी है आप रखे है आठ क्यूसन नमबर आठ से लेकर क्यूसन नमबर 14 तक साथ क्यूसन दोस्तों अपने डियाई में करने वाल है D.I. किया है चलिए वो समझते है पहले तीन सहर दिए गए है A, B, C तीन सहर की जिनसंग क्या आपको दी गई है और वो किसमे दी गई है लाखों में आपको जिनसंग क्या दी गई है वırस 2010 से लेकर वरस 2015 तक तो कितने साल हो गई दोस्तो 6 साल आपको दिये गई है और सहर कितने डी गई दिये गई है दोस्तो आपको CT आपको दिये गई है 3 A B और C जेसे अपने बात करें CT A की तो CT A की जिंसंग Do A10 में 4 है 4 का यानि 4 लाक है और 2011 की बात करें तो यहापर जिंसंग का जो है 6 लाक है 2012 की बात करें तो यहाप जैं सिंग के भाइज यहाईί आफ मैं लिखाऊ इसको तो यहाप चार लाग यहाई छे लाग यहाई पर पंच लाग यहाई जैंस पहर तो इस साथ लाक है, यहाँ पर फिर से साथ लाक सेम रही, यहाँ पर कम हो गई, छे लाक हो गई, यहाँ पर इसके बाद में दोस्तो आठ लाक हो गई, यहाँ पर यह दियापन देखे, तो यहाँ पर यह कितना हो गया, दस लाक हो गई, यहाँ पर यह दियापन देखे तो ग्यारा तो यहाँ पर जो जनसेंग के आई है अपने पास में वाई 7,7,6,8,10,11 तो इस परकार से दोस्तों आपको यह डी आई दी गई है तो उम्मिद करता हूँ आपको डी आई समझ में आ रहा होगी वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लग रहा है तो पलीज इसको लाइक जरू कीजिए तो दोस्तो आठ क्यूशन नम्बर आठ है अपना 2015 में सहर सी की जिनसिंग है 2015 की बात कर रहा है दोस्तो और कौन से सहर की बात कर रहा है सहर सी की बात कर रहा है तो 2015 ये रहा सहर सी की बात कर रहा है तो दोस्तो सहर सी की ये रहा कितनी जिनसिंग है इसकी जिनसिंग क् रहे दोस्तों आप ग्राफ में अच्छे से यह अपन देखे लाइन ग्राफ में तो इसकी जनसंग क्या दोस्तों ग्यारा लाक कितने जनसंग क्या रहे है दोस्तों इसकी जनसंग क्या रहे है ग्यारा लाक वही दोस्तों आगे दिया गए और 2014 में सहर B की जनसेंगे साल 2014 की बात करें तो कौन से सहर की बात करें सहर B की बात करें साल 2014 में तो साल 2014 में सहर B की जनसेंगे की बात करें तो कितनी है दोस्तों या पर यह है 13,00,000 कितनी लाग है 13,00,000 इन दोनों जन संके होके 20 का अनुपात आपको फैंड करना है तो यह हो जाएगा 11,00, 13 कितना अनुपात हो जाएगा 11,00, 13 किसी भी संके से डिवाइड नहीं हो रहा तो इसको इतना ही रखेंगे तो कौन से option को आपको tick करना होगा वर्दी हुई तो कौन से साल की बात कर रहा है दोस्तो साल दोजार दस से साल दोजार ग्यारा की बात कर रहा है और कौन से सहर की बात कर रहा है तो दोस्तो देखते हैं सहर एक यह दी बात कर रहा है दोजार दस से ग्यारा में तो दोजार दस और ग्यारा यह रहा तो दोजार प्याब को कि कितने प्रतिसत की वर्दी हुई तो पहली बात तो दोस्तो पहले जनसिंग क्या थी चार उसके बाद में कितनी हो गई छह लाक पहले चार लाक थी उसके बाद में छह लाक होगी कितनी बड़ी दोस्तो दो बड़ी नॉर्मली कीजिए दोस्तो पहले चार थी उस से 100 को cancel किया दोस्तों 50 तो कितना answer निकल किया दोस्तों आपके पास में 50% 50% की जन्संक्या में वर्दी हुई साल 2010 से 2011 में सहर A में तो option number कौन सा है 50% का option number B है इसलिए आपको option number B को tick करना है option number B जो है वो आपके question का या पर सही जबाब है option number B is correct answer of question number 9 next question अपने पास में वर्द 2011 में सभी सहर की उसल जन्संक्या वर्द 2011 की बात करा यह रा वर्द 2011 वर्द 2011 में सभी सहर की उसल जन्संक्या आपको find करनी है तो वर्स यदी 2011 की यदी मैं बात करूँ या पे तो अपने पास में जनसें क्या देखना दोस्तो 2011 की यदी मैं बात करूँ तो सहर A, सहर B, सहर C तो सहर A की जनसें क्या कितनी है देखना आप सहर A की जनसें क्या दोस्तो या पर 6 लाख है है सेरह एकी जैंसेंगे छह्लाक है और बीकी इद्रीबात करूँ तो बीकी जैंसेंगे दोस्त उNewातremos है और सीक्रーボिय की दोस्त कर्fo सेक्ष्ट ने दोस्तो कि वंडम करना है तो तो दोस्त उॉष्ट हो जाएगा इसको डारएक ली दोस्तों मैंने केसे सब्ड़ किया या पर यह जो आठ मैं से एक मैंने इस6 को देसा तो या पर सात इसके बाद में चलते है uważ No.11 आपकर अजर जनसेंग क्या आपको फैंड करनी है जो B City है उसकी ओसल जनसेंग आपको फैंड करनी है तो पहली बात सहर बीकी अपनी जनसेंग क्या देखने तो साल 2010 की बात करो आप इसको जैसे मैंने बताया था पिछले जो पिछली डियाई में कि आप डिरेक्टली भी कर सकते है या आप मैं समझाने के साब से या पर लिख रहा हूँ कि साल 2010 में यह देखे तो सेर बी की जन सेंग है दोस्तों पांच लाक पांच लाक है 2011 की बात करे से दोस्तों तो 2012 में है दोस्तों यह 11,00,00, 13 की दोस्तों जिदे बात करे तो 13 में है दोस्तों यह आपर 15,00,00, किये रहा और नेक्स्ट अपन बात करें साल 2014 की तो 2014 में दोस्तों तेरा लाक और 2015 की अपन बात करें तो 2015 में दोस्तों 17 लाक क्या पूचा गया सहर बी की ओसत जनसंग क्या पूची गई है तो इन सब को पलस करना होगा तो पलस करेंगे दोस्तों 17 और 13 कितना हो गया? 30 हो गया 30 और वह 15 पे तालीस पे 4 सरय GY चई चपण और 8 कितना हो जाएगा दोस्तो 64 64 और 5 गुण अंतर तो इन सब का टोटल कितना हो गया दोस्तो 69 गुण अंतर इनका टोटल हो गया तो इसमें किस deeper करेंगे दोस्तो 6 से डिवाइड करेंगे क्योंकि जो साल है अपने कितने है 6 साल है तो 6 से इसको डिवाइड किया तो 3 से डिवाइड करता हूँ 3, 2, 6 तो ये 3 23 बटे 2 23 बटे 2 आया 23 बटे 2 को सोल करेंगे तो 11.5 23 बटे 2 कितना हो जाए कि 11.5 तो सहर B की जो जनसन के है दोस्तो वो कितनी है 11.5 लाग है जो कि कौन से उप्षन में है दोस्तो जो कि उप्षन नमबर आपके पास में याप ए में है तो उप्षन नमबर ए को दोस्तो आपको याप टिक करना है उप्षन नमबर ए जो है वो आपके क्यूशन का यापर सही जवाब होगा इसलिए उप्सन नमबर एक को आपको यापर टिक करना है नेक्स्ट क्यूशन है दोस्तो आपके पास में क्यूशन नमबर बारा वर्स 2015 में सहर एकी जनसंग क्या में 20% की वर्दी हुई कौन से साल की बात कर रहा है दोस्तो साल 2015 की ये बात कर रहा है 2015 में सहर कौन से की बात कर रहा है सहर एक की बात कर रहा है तो 2015 में सहर एकी जनसंग क्या की बात करें तो जनसंग क्या कितनी थी दोस्तो सहर एकी जनसंग क्या होगी दोस्तो यापर 10,00,000 कलियर है 10,00,000 अब ये क्या बता रहा है दोस्तो यापर 10,00,000 जब 2015 में सहर एक की जनसंग्या थी यापर अब ये बोल रहा है कि वर्ष 2015 में सहर एक की जनसंग्या में 20% की वर्दी हुई कितने की वर्दी हुई दोस्तो 20% की वर्दी हुई कलिर है 20% की वर्दी हुई यानि की 120% हो गई आप डायरेक्ट कर लीजिए 120% हो गई या फिर 20% आप निकालोगे तो 10 का आपको 20% निकालना है तो 10 का आप यह दि 20% निकालोगे तो 10 इंटू 20 बटे 100 तो यह कितना आजाएगा दोस्तो यह आजाएगा आपके पास में 2 लाग तो दोस्तो 10 लाग आपके पास में पहले थी और कितने की वर्दी हो गई 2 लाग की आपके पास में वर्दी हो गई पहले थी 10 लाग अब 2 लाग की वर्दी हो गई तो वर्ष 2016 में आपके पास जन संग के आएगी वो आएगी दोस्तो 12 लाट जो की आपर उपसन नमबर डी में हैं इसलिए आपको उपसन नमबर डी को याप टिक करना होगा उपसन नमबर डी आपके क्यूशन का सही जवाब होगा दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है हमारे दुवारा बताया गया कंटेंट आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए और दोस्तों यदि आपको डेली क यह प्योपरी 2020 को टार्गेट करते हो यह जो अपने यह कलासे शुरू की है quantitative attitude की यह दोस्तों जो कलास है अपनी यह Monday to Friday अपनी कलासे चलती है Monday to Friday अपनी कलासे चलती है Monday to Friday यानि कि Saturday और Sunday को दोस्तों आपको quantity of attitude का कोई वीडियो अपने YouTube चैनल पर नहीं मिलेगा क्योंकि यह Monday to Friday अपनी कलास है क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आये थे मेरे पास इमेल आये थे दोस्तों जिसमें बोला गया कि आज कलास क्यों नहीं है तो Monday to Friday दोस्तों अपनी यह कलास होती है नेक्स्ट कुशन है दोस्तों क्यूशन नमबर 13 वर्स 2014 में सहर एक की जिनसंग्या 2013 में सहर सी की जिनसंग्या का कितना परतिसत है तो पहली बात दोस्तों कि वर्स 2014 में सहर एक की जिनसंग्या कितनी है वर्स 2014 में सहर एक की जिनसंग्या कितनी है तो सहर एक की जनसंग ये देखिए दोस्तो या पर कितनी है 6 लाख है 6 लाख क्या रहा 6 लाक है 2014 में जनसंग ये साल 2013 के इद लेनी है तो 2013 में C की जनसंग क्या हो जाएगी दोस्तों ये आठ लाग पूछा क्या गया है कि 2014 में सहर A की जनसंग क्या 2013 में सहर C की जनसंग क्या का कितना परतिस्थ है यानि कि जो ये 6 है वो इस 8 का कितना परतिस्थ है 6 जो है वो इस 8 का कितना परतिस्थ है तो 6 बटे 8 into 100 2 से कैंसल किया 3 इसको 2 से कैंसल किया 4 4 से 100 को कैंसल किया 25 तो 25 गुणा 3 25 गुणा 3 कितना होता है दोस्तो 75 फीचोतर आपके पास में आंसर या पे निकला 24% है कि जो वर्ष 2014 में सहर A की जनसंग क्या है वो 2013 में सहर C की 75% है कौन से उप्षन में हैं उप्षन नमबर E में हैं तो इसलिए अपन को उप्षन नमबर E को आपर टिक करना होगा उप्षन नमबर E जो है वो इस क्यूशन का सही जवाब है चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्यूशन पर anchor question दोस्तो क्यूशन nummer 14 है इस डी आई का व्हाई साथे ज़ं सेशन फाका यह थे कियूसे आज और आज के सेशन का दूस्न है दूट 지금은 ञिश्टो आज अपने फिर से इस वीडियो के अंदे रिटा ए डियाई में दोस्तों एक पर्प्तेग डियाई में अपने लिया था वो सिंगल लाइन का लिया था और जो ग्राफ डियाई ली थी वो भी अपने सिंगल की ली थी उसके बाद में दोस्तों पिछले वीडियो में अपने जो ग्राफ वाली डियाई ली वो डवल ग्राफ की ली और आज के इस वीडियो में अपने थ्री वाली ली है लाइनिंग ग्राफ में भी तीन डाटा दिया गया है और जो अपने शुरू में जो पहली डियाई थी आज की उसमें भी दोस्तों तीन ग्राफ वाली तीन कंपनियों का डाटा आपको दिया गया था तो दोस्तों लाश्ट क्यूसना चली कर लेते हैं इसको भी 2011 में सहर B की जन संग क्या 2011 में सहर B की जन संग क्या और 2016 में सहर C की जन संग क्या 2016 में सहर C की जन संग क्या का अनुपाद दो अनुपाद इन दोनों का अनुपाद कितना है दोस्तो 25300 यानि दो बटे 3 लिख दूमाई इसको 211 में दोस्तो सहर B की बात कर रहे है 211 में दोस्तो सहर B कितना है 8 है तो अपने आठthird लिख सकते है तो यह आजाएगा आपके पास में 8 बटे जो अपने को फाइंड करना है दोस्तो 2016 में सहर C की जनसेंग के आपको find करनी है तो इसको दोस्तो इदी मा अक्स लिख लेता हूँ तो 8 बटे अक्स बराबर 2 बटे 13 तो अक्स की value दोस्तो ये उपर लिखता हूँ मैं देख रहा है 8 बटे अक्स ये हो गया अपने पास में 8 बटे अक्स बराबर 2 बटे 13 अक्स अपन को चाहिए तो ये value क्या आजएगी अपने पास में 8 इंटू 3 बटे 2 2 से 8 को cancel किया 4 तो 4 को 3 से गुना किया तो कितनी value आगई दोस्तो 4 ती 12 बारा लाग के आपे अपने पास में value निकल के आई है जो जनसंक्या होगी 2016 में सेर सी की वो कितनी होगी दोस्तो 12 लाग होगी सेर सी की जनसंक्या 2016 में कितनी होगी 12 लाग होगी कौन से option में है? Option number D में है इसलिए अपन को option number D को टिक करना होगा और option number D जो है वो अपने QSAN का यापर सही जबाब है दोस्तों यह आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज्यादा से ज्यादा से शेर कीजिए और यह अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है आप इस वीडियो के डिस्क्रिशन बॉक्स में जाकर इस वीडियो की पीडियाप पा सकते है और दोस्तों यदि आपको डेली करेंट हफेर की पीडियाप चाहिए तो उसके लिए आप हमारे टेलेग्राम गूरूप और वाटसब गूरूप में जोईन हो सकते है और दोस्तों जो top 10 current affair की class है वो इसी channel पर अपनी daily basis पर होती है जिसके अंदर आपको 10 questions पूरी detail के साथ दोस्तों आपको समझाये जाते हैं आपको बताये जाते हैं जिसके अंदर आपको question of the day भी आपसे पूछा जाता है तो दोस्तों यह आपको current affair की class है जो सभी प्रकार की परतियोगी परिक्षाओं के लिए उप्योगी है वो भी आपको इस channel पर available है thanks to watching video all the best